हमारे चैनल पर आप सभी का स्वागत है ? आज मैं स्वेटर की डिजाइन बताऊंगी ये बच्चों को स्वेटर बहुत ही प्यारई डिजाइन लगता है बनाने पर इसको आप ऐसे काडियों उगळायपर भी डाल सकते हैं करते हैं यह डिजाइन देखें तो चलिए शुरू करते हैं इस डिजाइन को बनाना कैसे बनाते हैं कि यह देखिए पहले हम इसमें यह किनारे हम आठ फंदाय से सीधे बुन लेंगे अगर हमारे चाइनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किये हैं तो प्लीज सब्सक्राइब कर लिजिए और बेल आइकन को प्रेस किजिए ताकि मेरी वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलते रहेगा और वीडियो अच्छी लगी कि तो लाइक और शेयर जरूर किजिएगा ये देखिए ये आठ फंदे हमने सीधे बुन लिए और फिर फंदे अपने तरफ करके ये दो फंदे उल्टा ले लेंगे यहाँ पर ये आठ फंदे का ये डिजाइन आए ये पूरी डिजाइन आठ फंदे में हुआ है और हमने ये बीच में उल्टे सीधे 8 फंदे ले लिया है ये वाला तो देखिए ये हमने उल्टे 2 फंदा ले लिये अब हम यहाँ पर ये एक जो फंदा है इसमें हम इस तरह हम जाली देते हुए इसको बनाएंगे इस तरह आएसे और फिर फंदे हम अपने तरफ परेंगे ऐसे इस तरह और फिर यहां पर हम जाली देंगे इस वले फंदे में ऐसे देखिए इस तरह और फिर हम दो फंदा उल्टा ले लेंगे ऐसे करके और फिर धागे पीछे करेंगे फिर आठ फंदा सीधा बून लेंगे ऐसे और फिर ये दो फंदे हम उल्टा ले लेंगे इस तरह और फिर यहाँ पर हम इस फंदे में हम जाली देंगे इसको देखिए इस तरह ये धागे अपने तरफ रखेंगे और इसको इस तरह निकालेंगे ऐसे देखिए फिर मैं बताऊंगी इस बर ये देखिए धागे अपने तरफ रखेंगे और इसको इस वाले फंदे में इस तरह जाली देंगे हम और ये जो है एक फंदा इसको हम इसी तरह शीधा इसको देखिए, इस वाला में फिर हम धागे अपने तरफ करके इस तरह हम ऐसे जाली दे देंगे ऐसे और फिर धागे अपने तरफ रखेंगे और इसको दो पंदेव हम उल्टे ले लेंगे फिर हम यह आठ पंदे शीधे बुन लेंगे और फिर उल्टे के साइड में हम सारे यह देखिए जो उल्टा है हम उस पर उल्टा बुनेंगे यह आठ फंदे हमने उल्टा ले लिए यह देखिए आठ फंदे हम उल्टा ले लिए फिर अब यह धागे पीछे करेंगे और दो फंदे हम सीधा लेंगे ऐसे और फिर हम इसमें यह दो फंदे हम उल्टे ले लेंगे ऐसे और फिर हम दो फंदे यह सीधा बुनेंगे धागे पीछे करके और फिर यह हम दो फंदे उल्टा ले लेंगे फिर यह दो फंदे हम सीधा ले लेंगे इसी तरह यह जो है यह देखिए यह उल्टे पर हम उल्टा बुनेंगे और जो सीधा है उस पर सीधा बुनेंगे पीछे के साइड से और यह बीच का है उसको हम उल्टा ही बुनेंगे पीछे के साइड साइड में इसी तरह हम इधर कंप्लीट करेंगे यह देखिए यह पीछे के साइड कंप्लीट हो गई और फिर हम जब सीधे के साइड आएंगे तो यह देखिए यहाँ पर जो हमने इस वाले फंदे को जाली दिये थे उसको हम इसी तरह सीधे बूल लेंगे ऐसे करके और इसी वाले फंदे में हम फिर इस तरह जाली दे देंगे और फिर हम दो फंदा उल्टा बुलेंगे ऐसे यह देखिए और इस वाले को हम सीधा बुल लिए फिर इस वाले हमें हम जाली देंगे यह बहुत आसान डिजाइन है बनाना और बहुत ही पयारा लगता है यह देखिए जो यह फंदा है इसी फंदे में हर सलई में जाली देंगे इस वले में दोरों साइड में यहां भी और यहां भी यह किनारे पर नहीं देना है हमको इस व फंदे में जाली देना है ऐसे इस तरह ये देखिए फिर ये आठ फंद हमने सिधा ले लिए और फिर ये दो फंद हम उल्टा बुनेंगे धागे अपने तरफ रखेंगे और फिर एक फंद हम सीधा ले लिए और फिर यहां पर हम जाली देंगे इस वाले फंद में जब भी आएंगे हम सीधे के तरफ से तो इसी वाले फंद में हम जाली देंगे ये देखिए ऐसे करके फिर ये दो फंद हम उल्टा ले लिए ये देखिए और जो ये बच्चे का इसको हम सीधा बूल लेंगे और इस वाले फंदे में हम हर सलाई में जाली देंगे जब भी सीधे के तरफ आएंगे ऐसे करके और पीछे के साइड जैसे मैंने पहले बताई थी उसी तरह बनाना है जैसे देखिए ये जो उल्टा है ये सारे हम उल्टे फंदे बूलेंगे और जो सीधा है उसको सीधा बूलेंगे और ये बीच का जो पाट है इसको हम उल्टे बूलेंगे उल्टे के साइड में और सीधे पर सिधे बुनेंगे, फिर यह उल्टा बुनेंगे, ऐसी ही हम कम्पलीट करेंगे पूरी यह डिजाइन को, यह देखिए यह कम्पलीट हो गया, यहां तक यह जो है, यह 5 लाइन बनाना था, यानि 5 रो बनाना था इसको, देखिए 1, 2, 3, 4, 5, यह हो गया, अब यह छट्टे लाइन में हम क्या करेंगे, यहां पर यह देखिए, यह 8 फंदे हम सीधे ले लेंगे, इसी तरह, और उसके बाद हम इसमें, यह 2 फंदे हम उल्टा ले लिए, यह बनाना बहुत ही असान है, और जितना असान है उतना ही सुन्दर यह लगता है, डिजाइन बनाने के बाद, देखिए कितना प्यारा यह डिजाइन है और यह जो है देखिए इसमें हम इसको इस तरह लेंगे यह धागे हम पीछे करेंगे और इसमें हम दो बारी एक फंद में हम घुमाएंगे इसको इस तरह देखिए एक दो यह हो गया यह फिर देखिए एक दो देखिए एक दो एक दो यह इसी तरह हम इसको बनाएंगे और यहां फिर हम दो फंद हम उल्टा ले लेंगे इस तरह और फिर हम धागे पीछे करेंगे और इसमें हम देखिए इस तरह एक दो एक दो एक दो ऐसे करके हम निकालेंगे इसको एक दो देखिए एक दो एक दो यह हो गया फिर हम धागे अपने तरफ करेंगे और दो फंदा उल्टा लिकालेंगे और फिर हम यह आठ फंदा जो है बीच का हम उसको इसी तरह हम सिधा ले लेंगे सिधा ही भूल लेंगे ऐसे और फिर देखिए धागे अपने तरफ रखेंगे और ये दो फंद हम उल्टा बुनेंगे और धागे पीछे करेंगे और फिर इसमें हम दो इसको ऐसे दो बरला पेटेंगे इसमें ऐसे इस तरह ऐसे देखिए ऐसे करके और फिर धागे अपने तरफ रखेंगे और इसको हम दो फंद हम उल्टा बुनेंगे फिर धागे पीछे करेंगे ये दो बरला पेटेंगे इसमें ये देखिए इस तरह ऐसे इस तरह और फिर धागे अपने तरफ रखेंगे और फिर इस तरह ये आठ पंद हम सीधा ले लेंगे और फिर पीछे के सलाई में हम इस बार देखिए इसको ये आठ पंदा जो है हम इसको तो उल्टा बुनेंगे और ये दो फंदे हम सीधे बुन लेंगे पीछे के साइट से और ये जो छे फंदे में जो हम दो दो बाडला पेटे थे उसको हम देखिए इस तरह खोल लेंगे आईसे इस तरह इस तरह लेंगे ऐसे करके और फिर हम इसको दूसरी सलाई पर भी चढ़ा लेंगे ऐसे करके दूसरी सलाई पर ले लेंगे पूरे फंदे को ये छे फंदे को और फिर हम इसको सारे को एक बार में ही निकाल देंगे इसे करके पीछे के साइट से यह देखिえ फिर हम दो फंदा उल्टा ले लेंगे और फिर हम धागे अपने तरफ रखेंगे और इसको देखिए ये छे फंदे फिर हम दूसरी सलाई पर ले लेंगे इस larger और छे फंदे को हम एक बार में ही इस तरह निकाल देंगे ऐसे करके देखिए फिर हम दो फंदा उल्टा ले लिए और ये आठ फंदा हम सीधा बुनेंगे उल्टे बुनेंगे इस तरह और फिर ये दो फंदे जो है इसको हम सीधा बुनेंगे और फिर इसको हम इसी तरह बनाएंगे ये देखिए छे फंदे को दूसरी सलाई पर हम ले लेंगे ऐसे करके इस तरह और इस तरह निकाल लेंगे एक ही बार में और फिर हम ये दो फंदा उल्टा शीधा बुन लेंगे फिर इस छे फंदे हम इस तरह बनाएंगे ये छे को हम दूसरी सलाई पर लेंगे ऐसे और फिर हम धागे पिछे रखेंगे और दो फंदा हम सीधा बुनेंगे फिर धागे अपने तरह रखेंगे और ये आठ फंदा हम उल्टा बुनेंगे ये देखिए ये डिजाइन जो है ये कम्पलीट हो गया ये इस तरह लगेगा देखिए कितना प्यारा है और फिर इसके उपर से ये यहां से फिर दूसरा ये निकलेगा अब इस वाले फंदे में हम जाली देते हुए बनाएंगे इसको इस डिजाइन को इस वाले फंदे में ये दो उल्टा है और इधर दो उल्टा है बीच के जो ये फंदा है हम इसमें जाली देते हुए इस तर मेरी डीजाइन अच्छी लगी हो तो आप लाइक और शेर जरूर कीजिए अपने अपने घरों में खुश रहे हैं मस्त रहे हैं फिर मिलती हूं दूसरे वीडियो में नए डीजाइन के साथ